संस्कृति ये एक निबंध है जो भगत आनंद कौसल्यान द्वारा लिखा गया है। लेखक कहते हैं कि सभ्यता और संस्कृति ऐसे दो शब्द हैं जिनका सबसे ज़्यादा उपयोग होता है, मगर इन शब्दों का सही मतलब और इनके बीच का अंतर बहुत ही कम लोग जानते हैं। सभ्यता को इंग्लिश में सिविलाइजेशन कहते हैं और संस्कृति को कल्चर। लेखक कहते हैं कि इन शब्दों के आगे अगर हम विशेषण यानी एडजेक्टिव लगा दें तो इन्हें समझना और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। कभी-कभी इन शब्दों को एक समझ लिया जाता है तो कभी अलग। लेखक हमें दो एग्जाम्पल्स देकर समझाने की कोशिश करते हैं। लेखक कहते हैं कि कल्पना कीजिए उस समय की जब इंसान को आग के बारे में नहीं पता था। आज तो हर घर में आग जलती है, आज तो हर घर में चूल्हा जलता है और हर एक इंसान आग से फ़ायदा उठाता है। जिस आदमी ने सबसे पहले आग का आविष्कार किया होगा वो कितना ही बड़ा आविष्कर्ता होगा, वो कितना बुद्धिमान और जिज्ञासु होगा। चलिए फिर कल्पना कीजिए उस समय की जब इंसान को सुई धागे का भी नहीं पता था। जिस आदमी के दिमाग में पहली बार ये बात आई होगी कि लोहे के एक टुकड़े को घिसकर उसके एक सिरे को छेदकर और इस छेद में धागा पिरोकर कपड़े के दो टुकड़ों को एक साथ जोड़ा जा सकता है, वो आदमी भी कितना बड़ा आविष्कर्ता रहा होगा। ये दोनों ही आविष्कार इंसान की तरक्की की नींव बने। दोनों ही आविष्कार ने इंसान का इतिहास बदल के रख दिया। अब इन दोनों एग्जाम्पल्स के बारे में ज़रा सोचिए, विचार कीजिए। पहली चीज़ है किसी इंसान का आग और सुई धागे का आविष्कार कर सकने की शक्ति होना, और दूसरी चीज़ है आग और सुई धागे का आविष्कार। इंसान ने अपनी योग्यता, दिमाग, बुद्धि और प्रेरणा के बल पर आविष्कार किए। इसे इंसान की संस्कृति कहा जाता है। सो जो इंसान अपनी बुद्धि और तेज दिमाग के बल पर आविष्कार करता है उसे संस्कृत आदमी कहा जाता है। और फिर जब इस आविष्कार से इंसान के आगे की जनरेशन्स और पीढ़ियाँ फ़ायदा उठाती हैं और दुनिया का विकास करती हैं, डेवलपमेंट करती हैं, तरक्की करती हैं, सो उसे सभ्यता कहा जाता है। यानी सभ्यता हमें संस्कृत लोगों से मिलती है। संस्कृत लोगों की वजह से इस दुनिया में इतनी तरक्की आई है। लेखक आगे कहते हैं कि एक संस्कृत इंसान किसी नई चीज़ की खोज करता है, आविष्कार करता है, लेकिन उसके संतानों को ये चीज़ें अपने पूर्वजों से बड़ी आसानी से मिल जाती हैं और वो इसका भरपूर फ़ायदा भी उठाते हैं। सो वो इंसान जो अपनी तेज़ बुद्धि और विवेक के बल पर किसी नए तथ्य या किसी नए रहस्य की खोज कर लेता है, असल में उसी इंसान को संस्कृत इंसान कहा जा सकता है और उसकी संतान या जनरेशन्स को ये चीज़ें बड़ी आसानी से विरासत में मिल जाती हैं। सो वो अपने पूर्वजों से ज़्यादा सभ्य भले ही बन जाए, पर उन्हें संस्कृत व्यक्ति नहीं कहा जा सकता। वो संस्कृत व्यक्ति कभी नहीं बन सकते। लेखक ने इसको एक एग्जाम्पल से समझा है। न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण यानी ग्रेविटी की खोज की, तो न्यूटन एक संस्कृत मानव थे। आज के दौर के भौतिक विज्ञान यानी फिजिक्स के स्टूडेंट्स न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के बारे में डिटेल नॉलेज रखते हैं।
लेकिन इसके साथ ही उन्हें फिजिक्स के तमाम लॉज और चीज़ों की जानकारी है, जिनसे शायद न्यूटन अपने ज़माने में परिचित ना हो। ऐसा होने पर हम आज के फिजिक्स के स्टूडेंट्स को न्यूटन के कंपैरिजन में ज़्यादा सभ्य भले ही कह दें, पर न्यूटन जितना संस्कृत नहीं कह सकते। न्यूटन एक संस्कृत इंसान थे, लेकिन ये स्टूडेंट्स नहीं हैं। सो लोग आविष्कार क्यों करते हैं? आग के आविष्कार की वजह पेट की भूख रही होगी। सुई धागे का आविष्कार इंसानों ने सर्दी से बचने के लिए, शरीर को कपड़ों से ढकने और सजाने के लिए किया होगा। अब जरा सोचिए एक ऐसे आदमी के बारे में जिसका पेट भरा है, जिसका तन ढका है। वो रात में खुले आसमान के नीचे लेटा जगमगाते तारों को देख रहा है। वो इतने खूबसूरत माहौल में है, उसके पास सब कुछ है, उसे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, फिर भी उसे नींद नहीं आ रही क्योंकि वो तारों भरे आसमान के रहस्यों को जानने के लिए बेचैन और परेशान है। पेट भरा और तन ढका होने पर भी ऐसा इंसान संस्कृत है जिसके मन में सब कुछ जानने की इच्छा है, जिज्ञासा है। ऐसा इंसान निठल्ला या फालतू नहीं बैठ सकता। संस्कृत इंसान को सब कुछ जानने की इच्छा शक्ति उसे महान बनाती है। ऐसे ही जिज्ञासु संस्कृत इंसानों की वजह से ही हम नई नई खोज, नए नए आविष्कार, नए नए रहस्यों के बारे में जान पाए हैं। और आज संस्कृत लोगों की वजह से ही दुनिया इतनी विकसित, डेवलप और सभ्य है। संस्कृत लोगों से हमें सभ्यता मिली है, यानी संस्कृत लोगों से हमें सिविलाइजेशन मिली है। आज जितना भी ज्ञान हमें प्राप्त है उसके पीछे किसी संस्कृत व्यक्ति का ही हाथ है। आज जितना भी ज्ञान हमें प्राप्त है उसकी नींव किसी संस्कृत इंसान ने ही रखी थी। लेखक आगे कहते हैं कि संस्कृत इंसान अपने बारे में कम और दूसरों के बारे में ज़्यादा सोचता है। वो दूसरों के मुंह में कौर यानी निवाला डालने के लिए अपने मुंह का कौर भी छोड़ देता है। जैसे माँ अपने बीमार बच्चे को रात भर लिए बैठी रहती है। ऐसे ही कई महान लोगों के बारे में लेखक हमें बताते हैं। रूस की तकदीर बदलने वाले लेनिन अपने डेस्क में रखे हुए सूखे ब्रेड के टुकड़े को खुद न खाकर दूसरों को खिला दिया करते थे। कार्ल मार्क्स भी कुछ इसी तरह के थे। कार्ल मार्क्स संसार के सभी मजदूरों को सुखी देखने का सपना देखते हुए अपना पूरी जिंदगी दुख में बिता गए। और इन सबसे बढ़कर आज से ढाई हजार साल पहले सिद्धार्थ यानी गौतम बुद्ध ने अपना घर सिर्फ इसलिए त्याग दिया कि वो इंसान को दुख और तकलीफ से मुक्ति के उपाय खोजना चाहते थे, जिससे इंसान हमेशा सुखी रह सके। लेखक की समझ में मानव संस्कृति की जो योग्यता आग और सुई धागे का आविष्कार कराती है वो भी संस्कृति है, जो योग्यता तारों की जानकारी कराती है वो भी संस्कृति है, और जो महान इंसान से त्याग करवाती है वो भी संस्कृति है। सभ्यता संस्कृति का परिणाम है, यानी सभ्यता संस्कृति से आती है। हमारे खाने पीने के तरीके, हमारे ओढ़ने पहनने के तरीके, हमारे घूमने फिरने आने जाने के साधन सब हमारी सभ्यता है।
लेखक आगे कहते हैं कि इंसान की जो योग्यता उसे आत्मविनाश के साधनों का आविष्कार कराती है, यानी इंसान जब ऐसी चीज़ों का आविष्कार करता है जिससे इंसान को ही खतरा होता है, जिन साधनों के बल पर इंसान दिन रात अपने आत्मविनाश में जुटा हुआ है, ये सब असंस्कृति है और असंस्कृति इंसान को असभ्यता तक ले जाती है। बुराई कभी अच्छाई की तरफ नहीं ले जा सकती। अगर असंस्कृति का इंसान के कल्याण, इंसान के फायदे और भलाई, अच्छाई से नाता टूट जाता है तो वो असंस्कृति हो जाती है और ऐसी असंस्कृति असभ्यता को जन्म देती है। बुराई बुराई को ही जन्म देती है। सो संस्कृति एक ऐसी वस्तु है जो अविभाज्य है, जो टूट नहीं सकती। इसका कल्याणकारी अंश अकल्याणकारी अंश की तुलना में हमेशा बेहतर ही रहेगा।